पॉली दोज है रेड़ी, राइट नाव आपको देने एक और जू मलिशिस बॉलीवूड रीटेग B-Town के सौ साल के सलेबरेशन में बॉली दोज का रहा है वी लिफ इंडियन सिनिमा के फाइनस्ट मोमेंट्स आज के बॉली दोज का मंत्रा एक से भले दो और दो से भले तीज तभी तो बॉलीवूड के सबसे मेमरबल लव ट्राइंगल्स बढ़ रहे हैं आपकी तरफ राइट अब आउट नाव साल 1949, फिल्म का नाम अंदास अर इसी लाइन पे बनी राज कपूर की एक और मेगा हिट लव ट्राइंगल मुवी यहस लेटर संगाव हमारा अगला लव ट्राइंगल, सूपर दूपर स्पैसी, अमिदा बच्छन जो है अबच्छन जो है अबच्छन फर बोट जया बच्छन और अलसो रेखा, यहस चोपड़ा की 1981 रिलीज सिलसिला, जिसने बनाए वेवस अल ओवर, and it was the last film that Bigby and Rekha did together. अब नेक्स्ट, देवदास, चंद्रमुखी और पारो की अमर प्रेम कहानी, जिससे बॉलीवुड में तो हराया गया four times. पहली बार इस फिल में स्टार किया केल सैगल ने, जो 1936 में रिलीज हुई, और फिर 1955 में बनी, स्टारिंग ट्राज़दी किंग दिलिप कुमार, वैचंती माला, और सुचित्रा सेंद, कहां जाता है कि दिलिप सहाब का performance in the देवदास death scene is the best death scene in Bollywood ever. साल दो हसार दो में, किंग खान ने अपने ही हट के अंदाज में दिया देवदास को एक whole new flavor and kudos to that. And देवदास का new age version, देवदी, that ends with a twist. And then there is ड़, जिसमें शारुक छीनना चाते हैं जूही चाबला को सनी दियों से. पर खूब मार खाने के बाद भी, he wants his क क क क क क क क क किरन. And of course, then there is रंगीला, जहाँ टफोरी आमिर खान, also known as मुन्ना करते हैं कंपीट, मूवी स्टार जैकी श्रॉफ के साथ करने मिली याने उर्मिला मातोंकर को इंप्रेस्ट. एक और रुन आवे हिट लव ट्राइंगल, सन्जु बाबा, माधुरी दिख्षित और सन्नु मिया इन साजन, जो थी 1991 की one of the highest crossing films. वैसे क्या आपको पता था की सन्जु बाबा के करेक्टर को औरिजनली पैर का लिंप था ही नहीं, लेकिन उस लिंप ने ही तो दिया इस कारेक्टर को अ सिंपथेटिक फील. And another love triangle that involved the diva-licious माधुरी. दिल तो बागल है, मैट्स थी at the peak of her career और शारुट. ये जनाब तो बना चुके थे अपना reputation as the romance king. All right people, हो जाता यार क्योंकि एक और explosive love triangle है on its way. हम दिल दे चुके सनम, ऐश्वर्या, सलू और अजय देवगन की ए लव स्टोरी है a total tear jerker. अब इस फिल्म के दौरान, ऐश और सलू एक दूजे को दिल दे चुके and the rest of course we all know. The next love triangle that rock B-town, कुछ-कुछ होता है. फिल्म में अंजली, also known as काजोल, राहूल, also known as शारुक और टीना, also known as रानी मुखर जी के बीच का friendship equals love वाला triangle. के जो की एक और love triangle film कल हो ना हो, जो direct करने वाले थे K-man himself, लेकिन अपने पापा की तबियत खराब होने पर, he passed on the project to उनके assistant director Nikhil Advani. अमिट जी और shotgun शत्रोगन सिना के दोस्ताना से लेकर, John, Abhishek और PC के Miami-based sexy naughty दोस्ताना तक, not to forget the very recent cocktail, तुमी हो बंदू, सखा तुमी हो को कहा टायना पेंटी ने छोटे नवाब से, लेकिन उनके पीचा गई sizzling sensuous दीपी का पादुकोन, यानि Vroom Vroom Veronica. नेक्स है, 2012 साल की ही फिल्म बर्फी, which had a unique love triangle, जहां hearing and speech impaired Ranbir, was caught between with the autistic Priyanka and the haughty Illyana. और जब तक है जान में, King Khan lost Katrina, only to be found by Anushka, and then, re-find Katrina. B-Town में love triangles का सिल्सिला रहा है जारी, forever. And with that, it's time to sign off from this Bolly Dose. आपका अगला Bollywood retake है, just around the corner. तो रहो tuned in, क्योंकि B-Town का 100th birthday, हम से मैंदर कोई नहीं मना सकता.